देवघर में रोपवे के वज़े से जो घटना हुई उसे सभी ने देखा द्रिश दिल को देहला देने वाले थी अब लोगों को भैभी हो रहा है कि रोपवे में कैसे घूमे अगर हमारे साथ ये घटना हुगई तो क्या करेंगी बात अगर बिहार की करें तो बिहार में भी कई सारी जग है और कई सारे टूरिस्ट स्पोट से हैं जहां पर रोपवे चलता है बात अगर बाका जिले में मंदार परवत की करें तो वहां पर भी रोपवे का प्रबंद है लेकिन अब कहा जा रहा है कि रोपवे को बंद कर दिया गया है क्या ये देवघर वाले कांड की वज़े से बंद हुआ है या फिर कोई और वज़ा है आपको विस्तार से बताते हैं बॉसी के मंदार 23 तित रोपवे पिछले 5 दिनों से स्टाफ की कमी और बकाया भुपतान को लेकर अब तक बंद है प्रति दिन दरजनों की संख्या में सेलानी रूपवे के लोवर स्टेशन समीब से निराश होकर लोट रहे है हाला की RRPL के साइट इंचार्ज मनीश तिवारी के नेतरत में मेंटिनेंस का काम प्रति दिन चल रहा है लेकिन ड्रॉली पर पर्यटक को बिठा कर परवत शिखर पर ले जाने का काम पूरी तरस से बंद बताया जाता है कि RRPL के द्वारा यहां काम कर रहे कर्मियों को करीब दो महीने से वेतन भुकतान नहीं किया गया है जिसकी वज़े से चार कर्मी छुट्टी पर चले गए है RRPL के Executive Director विपलवदास के अनुसार राइट्स के द्वारा एक करोड 84 लाख रुपे का भुकतान अब तक नहीं किया गया है आपको बता दें कि रोप में निर्मान का काम BSTDC के द्वारा राइट्स को दिया गया था और राइट्स के द्वारा यह काम RRPL से कराये गया है वारता चल रही है उमीद जताई जा रही है कि एक दो दिनों में रोपवे का परिचालन आरंब हो जाएगा और फिर से दूर दराज के साथ साथ जिले से आने वाले सेलानी आकाशियर रज्जु मार्ग के जड़िये परवत शिखर पर भ्रमन को जा सकेंगे दूसरी तरफ गर्मी की वज़से इन दिनों मंदार में सेलानीों की संख्या में भी कमी हो गई है इस संबंध में पूछे जाने पर रोपवे के परियटन विभाग के प्रमन्धक दीपक कुमार ने बताया कि छुट्टी पर गए कर्मी एक दो दिनों में यहां पहुँच और जल्द ही रोपवे संचालन का काम आरंब हो जाएगा आपको बता दे कि 21 सितंबर 2021 को मुख्यमंत्री निदीश कुमार के द्वारा मंदार तराई में करीब 9 करोड की लागत से बने रोपवे का विद्वत उदघाटन किया गया था और इसे देश-विदेश के सेलानियो के लिए आरंब कर दिया गया था लेकिन उदघाटन के 43 दिनों के बाद ड्राईव में खराबी आ जाने के कारण इसका परिचालन करीब एक सब्ताह तक बंद रहा था इसके बाद लोगडाउन लगने पर रोपवे का परिचालन बंद किया गया था जिसे 7 फरवरी को नई से ड्राईव आने के बाद इसे आरंब किया था रोपवे बंद रहने से यहां आने वाले टूरिस्ट को भी निराशा हो रही है जिसके कारण परियतन विभाग को राजस्व का नुकसान भी पहुँच रहा है लाइफ सिटीज की डिस्क रिपोर्ट अगर अभी तक देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें साथ ही साथ हमें ट्विटर पर जरूर फॉलो करें धन्यवाद